तो गाईज, आज मैं कोशिश करूँगा हिस्सा बनने की Flash की Family का कितनी बड़ी family, सबसे जादा तेज़ भागने वाले लोगों की हाँ, बिल्कुल सही बोला गाईश इंचानने इनकी family का हिस्सा बनने के लिए मुझे अपने आपको Normal Flash से Upgrade करना होगा Flash में और फिर फ्लेश से, सूपर फ्लेश के अंदर जो की दिखेगा, कुछ ऐसा, तो गाइस, जल्दी से लाइक करो वीडियो का, जुड़ जो हमारे साथ इस सपर पे, फ्लेश बनने के, वो भी सूपर फ्लेश, भिलकुल सही बोलागा शिंचैन, तो गाइस हमा गए हमारे पहले पे, और हमें यहाँ पर अभी लेवल वन का होना पड़ेगा, अभी हम जीरो लेवल के, क्योंकि भी हम नॉर्मल इंसान है, और यह जो यहाँ सामने खड़े, यह हमारे फादर फ्लेश है, मतलब कि यही है सैवी टार, सबसे जाद हाई अपग्रेडिड वर्जन, वो भी फ् क्योंकि मैं एक लाplरिस बच्चा हूँ, और मुझे फ्लैश बनना है, तुम एक लाबरिस बच्चे हो, और एक और बात यह, कि मैं एक लावारिस बाप, मेरा मतलब है कि मैं बाप ही नहीं हूँ अभी, तो इसलिए मैं शाहिद तुम्हारा बाप बन सकता हूँ, अरे मैं यह तो कबाल की बात हो गई, आपको तो बाप मिल गया एक सेकंड शिंचैन यह फाल तो कि पकवास बत करतू केवल यह मेरा भी फ्लेश डैड बना है, असली डैड ठोड़ी अरे मेरा मतलब वही है, हाँ, और मैं शिंचैन का डैड और खेर, लेबल वन का बनने के लिए मुझे करना क्या होगा, मतलब फ्लेश बनने के लिए मुझे क्या करना होगा बच्चे, तुम्हे फ्लेश बनने के लिए उस लड़की से रेस लगानी होगी एक सेकंड उस लड़की से वो मेरी बेटी है अगर तुम उसे हरा देते हो तो तुम मेरे बेटी बन जाओगे और मैं उसे कुड़े में फेक दूगा एक सेकंड आप सच में कुड़े में फेकेंगे अरे मजाख कर रहा हूँ कितना जीब लोग है यह लोग खेर मुझे रेस लगाने है पर रेस होगी कैसी उदर जाओ तुम्हारे प्रिंसिपल के पास एक सखिंड वो प्रिंसिपल है क्या गाईस वो तो ब्लू कलर का से विटार है मैं समझ गया यह प्रिंसिपल है भाई मैं पान निमी गरिका और मैं बच्चा हूँ अभी खेर में भार आ गया अरे वह देख करके लगता है कि तुम्हें स्विमिंग आती है क्योंकि तुम्हारा पहला पढ़ाओ स्विमिंग ही होने वाला है एक मिनट यह का कह रहा है तुम्हें स्विमिंग करके सीधा आगे क्यों जाना है यहां से सीधा उदर तक चलो चलो सवाश बच्चों खड़े हो और जल्दी से दिखाओ अपना कर्तब एक सेकंड हम सरकस वाले है क्या कोई जो कर्तब दिखाए अरे मेरा मतलब है की अपना जल्बा दिखाओ और जीत के दिखाओ यह रेस ठीक है मैं समझ गया मुझे नहीं हरा सकते वह तो खेर अभी पता चलेगा कि कौन किसको हरा था और कौन किसको नहीं चलो तो फर मेरा तीन गिनने पर भागना हाँ ठीक है हाँ तो थ्री टू वान गो खेर गाइस गो बोल दिया हमें जल्दी स्विमिंग करनी पड़ेगी इस लड़की से पहले पहुच उगा मैं चाकुच हो जाए एक सेकंड मैं पहुच गया और लड़की का है अरे कितना ठंडा पानी है एक सेकंड इसे पानी ठंडा लग रहा बेफकुफ कहीं की हार गई गाइस वो तुमने कमाल कर दिया मेरे बच्चे यह सच में हमारा नाम रोशन करेगा बहुत जादा अब तुम्हारे को स्पीड ल के फ्लेश बन चुके हो किड़ फ्लेश किडश municipal बन एक सेकंड किड़ बाग सकता होंगा एक सेकंड मैं थे नी भाग सकता है क्या क्या मजाक है काफी भद्धा मजाक है है ना हाँ मजाक तो काफी भद्धा है लेकिन एक सअकेंड अब मुझे क्या करना फिर सर्विमिन करने केलिए था खया हम ठॉब ने क्लिए कि पूर्प राइ obedient यह जा तो अ偉 Anything गलत लोग बीच पो फस गया ऐसा लग रहा है मैं एक सेकंड यह बंदा तो मेरी तरह ही दिख रहा है एक सेकंड तुम यहां पड़्चाई में मूदे के क्यों खड़े हो किसी से लड़ाई हो गया क्या लड़ाई नहीं हुए मैं यह सोच रहा हूं कि आखेर लेवल टू पे अपग्रेड कैसे होते हैं हाँ यार यह बात तो मैं भी एक सेकंड यह बाद हम जाकर के सीधा सर से क्यों नहीं पूछ लेते सर क्या रहा हूं मैं मतलब हमारे जो फ्लैश डैड है उससे जल्दी पूछो हाँ मैं पूछ नहीं आया हूँ अरे वैसे आप एक बात बताओ मेर से क्यों ले आए तुम या तुम्हें भी तो लेवल टू पर अप्ग्रेड होना है एक सेकंड यह बंदा मेरे साथ आ गया यहां पर पर आखिर यह बोल किस चीज के बारे मेरा एक सेकंड ने तो कार है यहां से भागो गाइस इसे से बच के भागने के लिए करा तो शायद अरे यह तो रिवर्स फ्लाश की कार है घाइस यह तो मेरे पीछ है यह जास है कहां बचके भाग रहे हो मुझसे बचने नहीं वाले चुप अरे गाइस आखिर पर क्या ही बोलू औरे क्यों रोड पर भागो यह तो चीटिंग है अच्छा मैं समझ गया ठीक है रोड पर मेरा स्पीड लेवल और ज्यादा हाई हो गया गाइस में और ज्यादा आगया उससे और लगता है कि फिनिशिंग लाइन पर पहुंचने वालों बस अरे पर वहां पर तो कोई हाई नहीं चाश्य शिंचैन वह मुझसे भी तेज भाग लेते इसलिए वो मेरे से पहली पहु अब लेवल 3 पे जाने के लिए क्या करना होगा मास्टर अब तुम्हारी चुनातिया मुश्किल होती जाएंगी अरे आप तो ऐसे डरा रहे हो कि क्या ही होगा पता नी बस मैं मरना जाओं मर भी सकते हो सोच लो नहीं नहीं मैं मरना दो तो नहीं चाहता लेकिन फिर भी मैं चुनातियों का सामना पूरी पाद मार के करोगे ने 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 पाद मार के नी पूरी हिम्मत से करूंगा हां बिल्कुल सही बोला पूरी हिम्मत से तुम बस मुझे लेवल दिखाओ कि कितना मुश्किल होने वाला है वो मैं सोचूँगा कि उसे पार कर पाऊंगा कि नी ठीक ह तुम्हें अब असली चुनातिया देता हूँ, चलो मेरे साथ हाँ चलते है, एक सेकंड हम यहाँ पर किसले आये हैं यहाँ तुम्हारा अगला पड़ाओ है, शेहर के सबसे बीजी आईवे को पार करना एक सेकंड मुझे इस जगा से उस जगा तक जाना है, मतलब हाँ सामने वाली बिल्डिंग तक बिल्कुल सही बोला, तुम तयार तो हूँ ना हाँ मैं तयार हूँ, कोशिश करूँगा कि किसी से ठुकूँ ना ब सबस्वाइज जलदी जलदी जाना होगा, बदानी का इस क्या ही होग या से खूदते ह legen, यहां से हाँ एक तया से कार सात्योग है लग हैरा भी तो ऐसा लग रह एकि जादा लोग है नहीं तो अभी कूज लेते जल्दी से नीचे और अराम से चलते आगे एक सेकंड यह क्या था अरे मैक्स भाई यह तो दोका था अरे शिंचान धोके का तो पता नहीं लेकिन यह लोग मुझे ठोक ना दे अभी जल्दी जल्दी बस बच के भागता हूं ऐसी कोई आ तो नहीं रहा है नहीं गाई यहां से भी कोई नहीं आ रहा बस बस मैं पहुचने वालों पहुचने वालों पहुचने वालों अरे भाई साभ गाई इसी वक्त इसको ठोकना था क्या अरे मैक्स भाई यह फिनिशिंग लाइन पर ही हो हाँ Shinchan ही कह रहा है तू, पहले तो इसको बताओ नहीं तो, हिम्मत कहा सबीटेरी मिरे को ठोक ने की अरे Max भाई आपका टाइम भी कताम होने वाला है अरे Shinchan को टाइम भी चल रहा है क्या अरे और नहीं तो क्या अरे शीट शीट भागना पड़ेगा या से फिर तो पार कर लिया यह बात तो है इसलिए तुम्हें लेवल थ्री पे पुचाया जाता है भी एक सेक्ट यह मैं क्या बन गया अब तुम डार्क फ्लैश बन चुके हो तुम्हारी ताकते पहले से भी जाधा बढ़ चुकी है इसका मतलब मैं बहुत थेज भाग सकता हूं बिलकुल समझ गया लेकिन मेरे को यह बताओ कि तुम्हारे जैसा बनने के लिए आकर करना क्या होगा मेरे जैसा बनने के लिए तुम्हें जो भी दूसरे तरीके के फ्लैश होते हैं उन्हें उल्लू बनाना पड़ेगा मतलब तुम कहला क्या चाहते हो अरे इसका मतलब आपको तीन कुछ ऐसे किन्डैप करना है बिल्कुल सही बोला तुमें तीन अलग अलग तरीके के flashes को kidnap करना होगा मैं तुम्हें डबा दिखा देता हूँ जिसमें लाकर के उन्हें रखना है उसके बाद तुम upgrade हो के मेरी तरह हो जाओगे कैर अब जाओ जल्दी से उनके साथ हाँ ले चलो मुझे ले चलता हूँ यह देखो यह यह वो जगा एक सेकेंड यह तो एक दमी glass वगेरा लखे हों यहाँ पर यह जगा वह तोड़ तो नहीं सकते न नहीं तोड़ सकते तुम्हें सारे अजीब अजीब तरीके कैली mental flashes को ढूणना है और उन्हें यहाँ ना करके बंद करना है तीन अलग तरीके के कैर समझ गया तीन तरीके के कैर पहला वाला तो मुझे आस-पास ही मिल जाना चाहिए यार यह सिटी पूरी flash से भर रख किया अभी अरे सेर मैं आपकी बहुत बड़ी fan हूँ एक सेकेंड यह आवाज है कहा से आरी है बिलकुल मैं तुफान भी ला सकता हूँ क्योंकि मेरे पास थौर के जैसी शक्तिय है कैर तभी तो तुम बिजली वाले flash हो कैर गाइस हमें हमारा पहला elemental flash मिल चुका है कैर मुझे तुम्हारी मदद ची एक सा एक बारी मेरे साथ चल लो चलो मुझे लेके यह हुई ना बात गाइस अब जल्दी से लेके चलते हैं आ जो मेरे पीछे पीछे और यह डबा तो देखो जरा अरे क्यों इस डबे में ऐसा क्या है एक बार इसके पास तो जाओ तुम क्यों इसके पास जाओंगा तो क्या होगा अरे जाओ तो सही क्या ऐसे जाने से कुछ होगा तो नहीं अरे एक सेकेंड अरे एक सेकेंड यह कहा गया यह अरे अंदर पहुँच गया यह तो अरे शेंचान यह रहा यह अंदर पहुच गया यार यह तो सच में हेई तुमने ऐसा क्यों किया मुझे अंदर क्यों फजा दिया एक सेकंड तुम कुछ कहना चाते हो क्या तुमने बिल्कुल अच्छा नहीं किया मम्मी मुझे बाहर निकालो गाइस यह कुछ तो कह रहा है जो कि मुझे बिल्कुल सुनाए नहीं दे रहा अरे शाय से अंदर से आवाज नहीं आती ग्लॉस क हाँ इस शीशे के अंदर से आवाज नहीं आ रही और अब तुम चुप चाप यहीं बैठे रहे हो मेरे को बाकी के दो फ्लेश इसको और ढूनना है वो भी आसपास ही मिलता है इस बारी सेट जाओंगा मैं तुम से जादा थेज भाग सकता हूँ है बच्चे हो तुम अभी एक सेकंड गाइज यह नीचे कौन है आकर अरे को लड़ाई कर रहा है एक सेकंड गाइज यह तो दौला गलग तरीके के फ्लेश है मतलब एक तो ख्यार फ्लेश है फ्लेश का वर्जन है जिसको राइवल बोलते शायद और एक दूसरा ग्रीन एरो है और यह दोनों ही क्या बात बतानी है मुझे यही कि यह बच्चा मुझसे कहना था कि मैं बहुत थेज भाग सकता हूं पर मैंने भी बोल दिया कि आकर मैं एक तीर मारूंगा और तेरी चड़ी पटके आर्ट मा जाएगी क्यूंकि मुझसे दाना थेज स्पीड में तीर कोई नी मार सकता अरे चैलेंज के लिए तो मैं बैठा था तिने दिनों से अरे पहले चैलेंज सुनतो लोस के बाद राइडी हो ना मेरे साथ चलो तुम एक चीज दिखानी है अरे लेखे का जा रहे हो हमें और बताई दो ना का जा रहे हो तुमसे पहले पहुँच जाएंगे आरे मैं आराम से चलने में बिलीव रखता हूँ, आज जो मैं तुम्हें दिखाता हूँ, खेर ये देखो, बिचारे लाइटनिंग फ्लैश को किसी ने किडनाप कर दिया, इस जार के, मतलब ये जो भी है, गिलास का एक जाल बना रखा है किसी ने, मेरे को तो डाल में काला लग रहा है कुछ, खेर, डाल में कुछ काला ने, बिल्कि पूरी की पूरी डाली काली है, अरे मतलब, मतलब ये, मैं ये देखना चाता हूँ, कि अगर तुम दोनों में से जो भी इस गलास को तोड़ करके इसे भार निकाल लेगा, वो जीच जाएगा, हाँ, मैं फायर वाली पावर्स रखता अपने अंदर, अभी मुह से आख छोड़ूगा और ये, पूरा का पूरा पिकल जाएगा, नए, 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 एक तीर मारूँगा, सब खतम है, खेर, देखते हैं कि कौन जीचता है, एक काम करो तो फिर तुम भार से मार के ट्राय करो एक बारी, हाँ, बिल्कुल ट्राय कर है, खेर, अब देखो, तुम इसे पिगला दूँगा, ऐसे, एक सेकंड का, इसे तुम मुह से आख छोड़ सकता है, वो भी कितना जादा है, पिगल लग रहा है, अरे, बाम, एक स्पाई, कितना कतरनाक है ये, इससे तो कुछ फराक ही नहीं पढ़ रहा पर, खेर, इने सच प्लते अंदर चलो, जाना कैसे अंदर, बस पास जाके खड़े हो, ठीक है, बिल्कुल ऐसे, हाँ, बिल्कुल ऐसे ही, अरे, एक सेकंड, अरे, ये क्या किया, तुमने हमें के डाप कर दिया, ये, तुम ने सईडी किया, एक सेकंड, तुम जो कुछ भी बोल रहा, मुझे से बना सेविटार सेविटार ऐसे ही बनते हैं चीटिंग करके अरे बिल्कुल सही बोला आपने वैसे मैं रैट गलर का कब होंगा उसके लिए तुम्हें एक असली चुनौती का सामना करना पड़ेगा किसी घतरनाक से लड़ना पड़ेगा क्यार मैं समझ गया वो तो गाइस ह कर देना मैक्स ओपी तो मैं मिलूंगा आपसे सीधा नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखना